बॉलीवुड के most handsome actor vinod khanna अपने करियर के पीक पर osho आश्रम चले गए थे और वहां पर जाकर एक gardener का काम करते थे। vinod khanna को osho आश्रम में कैसा ट्रीटमेंट मिला, ये बात बताई है माँ आनंद शीला ने, जो osho की सेक्रेटरी रही। कह सकते हैं कि osho अगर फेस थे उनके पूरे आश्रम का, तो आनंद शीला पूरा वर्क मैनेज करती थी। माँ आनंद शीला ने बताया कि vinod khanna वहां पर एक आम आदमी थे, क्योंकि osho के आश्रम में रजनीश के अलावा कोई और स्टार नहीं था, उनसे बड़ा स्टार कोई नहीं था। उन्होंने ये भी बताया कि vinod khanna जब osho आश्रम में गए तो उनका नाम स्वामी विनोद भारती रखा गया। और जहां तक बात है gardener के काम की, तो ये osho या उनकी सेक्रेटरी नहीं देखते थे, बल्कि जो लोग वहां की व्यवस्था देखते थे वही लोग डिसाइड करते थे कि किसे क्या काम देना है, और उसी के तहत vinod khanna को भी गार्डनिंग का काम दिया गया था। vinod khanna ने अपने करियर के पीक पर film इंडस्ट्री छोड़ी, अपने परिवार को छोड़ा और वो सन्यासी बन गए थे और osho आश्रम में ही रहने लगे थे। vinod khanna को film इंडस्ट्री में वापस आना पड़ा तब जब आश्रम बंद हुआ, अदरवाइज vinod khanna आश्रम छोड़ना ही नहीं चाहते थे, वो सन्यासी बन चुके थे।